हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में बिजली कटौती को लेकर समीक्षा बैठक, दिए गए निर्देश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में झारखंड मंत्रालय में मंगलवार को झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के कार्यों की अद्यतन समीक्षा बैठक संपन्न हुई। बैठक के दौरान मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि राज्य में बिजली कटौती पर हर हाल में रोक लगाई जाए। बिजली कटौती को रोकने के लिए हर जरूरी उपाय करे। राज्य की जनता को निर्बाध बिजली उपलब्ध कराना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि पिछले कुछ हफ्तों से बिजली कटने की शिकायत मिल रही है। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड राज्य में ऊर्जा क्षेत्र की एक महत्वपूर्ण इकाई है। इसके जरिए ही पूरे राज्य में बिजली आपूर्ति की जाती है। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड उपभोक्ताओं को सुचारू बिजली उपलब्ध कराने निमित्त बेहतर कार्य योजना बनाकर व्यवस्था दुरुस्त करे। बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि बिजली जनरेटिंग कंपनियों का बकाया भुगतान हेतु झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड को राज्य सरकार अपनी गारंटी पर पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी से 750 करोड़ रुपए उपलब्ध कराएगी। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड को ऋण उपलब्ध कराने की प्रक्रिया शीघ्र पूरी कर ली जाए ताकि बिजली जनरेटिंग कंपनियों का बकाया भुगतान किया जा सके। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों से कहा है कि बिजली बिल वसूली में किसी प्रकार की कोताही न बरती जाए। बिजली बिल कनेक्शन के लिए आधुनिक उपकरणों का उपयोग सुनिश्चित करें। आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने वाले बच्चों को राज्य सरकार देगी स्वेटर, निकाला गया टेंडर। राजधानी सहित राज्य भर के करीब अड़तीस हजार से अधिक आंगनबाड़ी में पढ़ने वाले बच्चों को राज्य सरकार गर्म कपड़े देगी। इसके तहत बच्चों को मेरून कलर का स्वेटर दिया जाएगा। दरअसल झारखंड सरकार वित्त वर्ष 2022-23 राज्य योजना अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने वाले बच्चों को ऊनी कपड़े देने जा रही है। इसके लिए सभी जिला में जिला समाज कल्याण कार्यालय की ओर से टेंडर निकाला जा रहा है। इसके तहत रांची में भी टेंडर निकाला गया है। स्वेटर सप्लाई करने के लिए इच्छुक प्रतिष्ठान से कहा गया है कि 12 दिसंबर को दिन के 12 बजे तक जिला समाज कल्याण पदाधिकारी कार्यालय में टेंडर सामग्रियों के हर नमूने के साथ जमा करेंगे। इसके बाद नमूनों को उसी दिन 3 बजे क्रय समिति की बैठक में खोलने की बात कही गई है। चतरा के कुंदा में नक्सलियों का तांडव, सड़क निर्माण कार्य में लगे दो जेसीबी को किया आग के हवाले। चतरा के कुंदा में नक्सलियों ने लंबे समय बाद एक बार फिर से क्षेत्र में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। नक्सलियों ने गारो गांव में सड़क निर्माण कार्य में लगे दो जेसीबी को आग के हवाले कर दिया। इसके बाद से क्षेत्र में दहशत का माहौल है। वहीं पुलिस ने मोर्चा संभाल लिया है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत पिंजरी से गारो गांव तक चल रहे सड़क निर्माण कार्य में लगे दो जेसीबी को नक्सलियों ने आग के हवाले कर दिया। बताया गया है कि जेसीबी द्वारा सड़क निर्माण कार्य में मिट्टी से फ्लैग भरने का कार्य चल रहा था। इसी दौरान नक्सली मौके पर पहुंचे और घटना को अंजाम देने से पहले गारो गांव को अपने कब्जे में कर लिया। इसके बाद सड़क निर्माण में लगे जेसीबी के पास पहुंचकर ड्राइवर के साथ मारपीट करते हुए जेसीबी में आग लगा दिया। साथ ही बिना आदेश के कार्य शुरू नहीं करने की चेतावनी भी दिया। ठेकेदार उमाशंकर सिंह और चंदू यादव इस सड़क निर्माण कार्य को करा रहा है। नक्सलियों की इस घटना से क्षेत्र में चल रहे विकास कार्य को लेकर ठेकेदारों की बेचैनी बढ़ गई है। इधर इस घटना के बाद क्षेत्र में लोगों में दहशत है। नक्सलियों की उपस्थिति ने अन्य कार्य में लगे लोग भी सहम गए हैं। झारखंड में बिजली किल्लत को लेकर बीजेपी का धरना, कहा समस्या दूर नहीं हुई तो काटेंगे मुख्यमंत्री आवास का कनेक्शन। झारखंड में बिजली संकट गहरा गया है। शहरी क्षेत्र से लेकर ग्रामीण इलाकों में रोजाना बिजली कटौती की जा रही है। इससे आम लोग दिन रात परेशान हो रहे हैं। इस परेशानी को देखते हुए मंगलवार को झारखंड बीजेपी ने बिजली कटौती की समस्या खत्म करने की मांग को लेकर विद्युत भवन के समक्ष धरना दिया है। धरना पर बैठे बीजेपी नेताओं ने कहा कि हमारी मांगों पर शीघ्र विचार नहीं किया गया तो मुख्यमंत्री आवास का बिजली कनेक्शन काटेंगे। मंगलवार को धुरवा स्थित जेबीवीएनएल कार्यालय का घेराव करने पहुंचे भाजपा नेताओं ने हेमंत सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि राज्य की जनता परेशान है और राज्य सरकार सोई हुई है। महानगर भाजपा की ओर से आयोजित एक दिवसीय धरना प्रदर्शन के कारण बिजली बोर्ड कार्यालय जाम रहा। हजारीबाग में सड़क हादसा, दो की मौत, ट्रक की चपेट में आई बाइक सवार, साथ ही करते थे काम। हजारीबाग में भीषण सड़क दुर्घटना हुई है। इस सड़क दुर्घटना में दो लोग की मौत हो गई। बिशुनगढ़ थाना क्षेत्र में गिरिडीह के रहने वाले दो युवकों की मौत हो गई। सड़क हादसे के बाद मारे गए लोगों की सूचना परिजनों को दी गई है। जिन दो लोगों की सड़क हादसे में मौत हो गई है वह दोनों ट्रांसमिशन लाइन में सुपरवाइजर के पोस्ट पर काम करते थे। दोनों एक साथ काम के लिए बगोदर से अपनी बाइक से तेनुघाट जा रहे थे। अचानक रास्ते में वह ट्रक की चपेट में आ गए। घटनास्थल पर ही उनकी मौत हो गई। सड़क हादसे में मारे गए युवक बगोदर थाना क्षेत्र की अंडवारा पंचायत की लोकैया गांव के जागेश्वर महतो और तिरला गांव के सुरेश महतो थे। पुलिस ने दोनों के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बदले गए चार जिला अध्यक्ष, जारी हो गई अधिसूचना। झारखंड कांग्रेस के चार जिला अध्यक्ष बदले गए हैं। इनमें दो मुस्लिम समुदाय और दो अनुसूचित जाति से अध्यक्ष बनाए गए हैं। मालूम हो कि जिला अध्यक्षों की सूची जारी होने के बाद से ही जारी बवाल को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है। इसके तहत गढ़वा, साहिबगंज, कोडरमा और रामगढ़ के जिला अध्यक्ष बदल दिए गए हैं। रामगढ़ में शांतनु मिश्रा की जगह मुन्ना पासवान को जिला अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं कोडरमा में नारायण वर्णवाल की जगह भागीरथ पासवान, साहिबगंज में अनिल कुमार ओझा की जगह बरकतुल्ला खान और गढ़वा में श्रीकांत तिवारी की जगह अब्दुल्ला हक अंसारी को जिला अध्यक्ष बनाया गया है। झारखंड में ठंड का अलर्ट, 15 दिसंबर से न्यूनतम तापमान 5 डिग्री पहुंचने के आसार। आंध्र में निम्न दबाव बनने से झारखंड में छाएंगे बादल।
रांची सहित झारखंड के कई हिस्सों में ठंड का असर अगले दो से तीन दिन रहेगा। तापमान सात से नौ डिग्री के आसपास पहुंच सकता है, लेकिन नौ दिसंबर से झारखंड में बादल रहने के आसार हैं। इस वजह से दिन का तापमान गिरेगा और रात का तापमान बढ़ेगा, क्योंकि आंध्र प्रदेश में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिसका असर बंगाल की खाड़ी और झारखंड पर दिखेगा। नौ दिसंबर से बारह दिसंबर तक बादल छाए रहेंगे। इस दौरान दिन में थोड़ी ठंड बढ़ेगी, लेकिन रात में तापमान सामान्य दस डिग्री से ऊपर रहेगा, यानी जो है बारह से तेरह डिग्री के आसपास रहने के आसार हैं। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि पंद्रह दिसंबर से राज्य में ठंड बढ़ने के आसार हैं। शीतलहर चलने की भी आशंका है। जैसी ठंड पड़नी चाहिए, अभी ठंड नहीं पड़ी है। पलामू में दो दिनों तक प्रवास करेंगे सीएम हेमंत सोरेन। खतियान जोहार यात्रा में होंगे शामिल। तैयारी में जुटे झामुमो कार्यकर्ता। विधानसभा चुनाव के बाद झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहली बार दो दिनों तक पलामू में प्रवास करेंगे। सीएम बनने के बाद हेमंत सोरेन पहली बार पलामू में मौजूद रहेंगे। सीएम 8 दिसंबर को गढ़वा में, जबकि 9 दिसंबर को पलामू में खतियान जोहार यात्रा में भाग लेंगे। गढ़वा के टाउन हॉल और पलामू के शिवाजी मैदान से खतियान जोहार यात्रा निकाली जाएगी। वहीं सीएम रात्रि प्रवास पलामू में करेंगे। सीएम के आगमन को लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा ने तैयारियां शुरू कर दी है। पूरे शहर को होर्डिंग और बैनर से सजाया जा रहा है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के जिला अध्यक्ष राजेंद्र कुमार सिन्हा ने बताया है कि सीएम के आगमन को लेकर तैयारियां तेज कर दी गई है। सीएम खतियान जोहार यात्रा में भाग लेने पलामू पहुंच रहे हैं। यात्रा में विभिन्न दलों के कई बड़े नेता पार्टी में शामिल होंगे। खतियान जोहार यात्रा में सीएम के साथ साथ कैबिनेट के कई मंत्री भी भाग लेंगे। पलामू में हजारों की संख्या में लोग सीएम की जोहार यात्रा में शामिल होंगे। युवक को जिंदा जलाने की कोशिश, गंभीर अवस्था में रिम्स में भर्ती। गिरिडीह जिला के अहिल्यापुर थाना क्षेत्र में एक युवक को जिंदा जलाने का प्रयास किया गया है। घटना में युवक बुरी तरह से झुलस गया है, जिसके बाद गंभीर अवस्था में युवक को बेहतर इलाज के लिए रांची रेफर कर दिया गया है। फिलहाल उसकी स्थिति चिंताजनक बताई जा रही है। बताया जाता है कि आपसी रंजिश में घटना को अंजाम दिया गया है। जानकारी के अनुसार अहिल्यापुर थाना क्षेत्र के राशन जोरी गाँव के रहने वाले बत्तीस वर्षीय युवक अजय कुमार मंडल को कुछ अज्ञात लोगों के द्वारा उसके घर से लगभग पाँच सौ मीटर की दूरी पर ले जाकर जिंदा जलाने का प्रयास किया गया है। रात के समय युवक के शरीर पर आग लगाकर अपराधी मौके से फरार हो गए। आग की लपटों से घिरा युवक किसी तरह भागकर अपने घर पहुंचा, जहां परिजनों ने उसके शरीर पर लगी आग को बुझाया। हालांकि तब तक युवक बुरी तरह से झुलस गया था। आनन फानन में परिजन उसे इलाज के लिए धनबाद लेकर गए, जहां से उसे बोकारो, फिर बोकारो से रांची रेफर कर दिया गया। फिलहाल रांची में युवक का इलाज चल रहा है। हालांकि वारदात को किस वजह से अंजाम दिया गया है, इस बात का खुलासा नहीं हो पाया है। पलामू के मेदिनीनगर के सदर एसडीओ का पेशकार पचास हजार रुपये घूस लेते गिरफ्तार, एसीबी ने ऐसे दबोचा। झारखंड के पलामू जिले के मेदिनीनगर सदर अनुमंडल पदाधिकारी के पेशकार अशोक कुमार को एसीबी भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने मंगलवार को रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। पचास हजार रुपये घूस लेते उसे रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। एसीबी की टीम उससे पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है कि एसीबी की कार्रवाई के वक्त एसडीओ राजेश कुमार शाह अपने ऑफिस में ही थे। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी की टीम ने मंगलवार की सुबह पलामू जिले के मेदिनीनगर एसडीओ के पेशकार अशोक कुमार को रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया है। उसे पचास हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। बताया जा रहा है कि एसीबी की कार्रवाई के समय सदर अनुमंडल पदाधिकारी राजेश कुमार शाह अपने कार्यालय में बैठे थे। एसीबी की कार्रवाई के बाद वे अपने सरकारी गाड़ी छोड़कर ऑफिस से पैदल ही निकल गए। आर्यभट्ट ऑडिटोरियम के किराए में वृद्धि पर सांसद संजय सेठ नाराज, कुलपति को लिखा पत्र। रांची के मोरहाबादी स्थित आर्यभट्ट ऑडिटोरियम के किराए में बेहताशा वृद्धि हुई है। इस पर सांसद संजय सेठ ने नाराजगी जताते हुए रांची विश्वविद्यालय के कुलपति को पत्र लिखा है। पत्र में सांसद ने ऑडिटोरियम का व्यावसायिक उपयोग नहीं करने की सलाह दी है। सांसद ने कहा है कि इस सभागार में शैक्षणिक और सामाजिक गतिविधियों से जुड़े कार्य होते हैं। विद्यार्थियों और कलाकारों के द्वारा भी इस सभागार का उपयोग किया जाता है। रांची के लोगों के लिए यह सुलभ और उनके बजट में आने वाला सभागार है। इस सभागार का मूल्य उद्देश्य भी सामाजिक, सांस्कृतिक और शैक्षणिक गतिविधियों को बढ़ावा देना है। इसका शुल्क पचपन हजार था, जिसे बढ़ाकर अब दो लाख इक्कीस हजार कर दिया गया है, जो कहीं से भी सही नहीं है। ऐसा लग रहा है कि सभागार का व्यावसायिक रूप से उपयोग किया जाना है। झारखंड पावर वर्कर्स यूनियन ने दी चेतावनी, कहा मांगे पूरी नहीं हुई तो बुधवार से करेंगे भूख हड़ताल। झारखंड पावर वर्कर्स यूनियन ने अपनी मांगों के समर्थन में बुधवार से अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल करने की घोषणा की है। बिजली बोर्ड मुख्यालय के समक्ष प्रदर्शन करने आए पावर वर्कर्स ने सरकार पर वादा खिलाफी करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि भूख हड़ताल पर जाने के बाद राज्य में बिजली व्यवस्था ठप हो जाएगी, इसके लिए बिजली बोर्ड जिम्मेदार होगा। पावर वर्कर्स यूनियन अपनी मांगों पर अड़ा रहा। यूनियन का मानना है कि जो अनशन देने के बदले बोर्ड इसे लागू करे। पावर वर्कर्स यूनियन से जुड़े सैकड़ों कर्मचारी ने बोर्ड मुख्यालय पर जमकर नारेबाजी की। कर्मचारियों के भारी प्रदर्शन के बीच बिजली बोर्ड प्रबंधन ने आंदोलनकारियों को वार्ता के लिए बुलाया। वार्ता के दौरान यूनियन अपनी मांगों पर अड़ा रहा। यूनियन का मानना है कि आश्वासन देने के बदले बोर्ड इसे लागू करे। हालांकि यूनियन की मांगों को बोर्ड ने ठुकरा दिया है, जिससे वार्ता विफल हो गई है और यूनियन ने अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर जाने की घोषणा की है। झारखंड पावर वर्कर्स यूनियन के अध्यक्ष आशीष कुमार ने बोर्ड की वादा खिलाफी पर नाराजगी जताते हुए कहा है कि इस बार कर्मचारी आर पार की लड़ाई लड़ने के मूड में हैं। उन्होंने कहा है कि एक अधिकारी को ग्रेड पे का लाभ देने में निगम रुचि दिखाता है, वहीं जब कर्मचारियों को महज तीन सौ रुपये बढ़ाने की बात आती है तो वित्त बोझ का बहाना बनाया जाता है। होमगार्ड स्थापना दिवस पर जवानों ने लगाया काला बिल्ला, सरकार पर लगाया वादा खिलाफी का आरोप। झारखंड राज्य के होमगार्ड जवान अपनी दो सूत्री मांग और सरकार द्वारा किया गया वादा पूरा नहीं करने पर होमगार्ड स्थापना दिवस के मौके पर जवानों ने काला बिल्ला लगाकर काम किया। होमगार्ड एसोसिएशन के प्रदेश महासचिव राजीव कुमार तिवारी ने बताया है कि विधानसभा चुनाव से पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने हरमू स्थित सोहराय भवन में संविदा संवाद के दौरान झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल के साथ वार्ता की थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि उनकी सरकार बनने पर वे होमगार्ड जवानों को समान कार्य का समान वेतन का लाभ देंगे। इसके साथ ही यह भी कहा था कि सभी जवानों की ड्यूटी नियमित कर देंगे। लेकिन जब मुख्यमंत्री ने अपना वादा पूरा नहीं किया तो दो वर्ष पूर्व झारखंड होमगार्ड एसोसिएशन के बैनर तले जवानों ने विधानसभा के सामने पैंतीस दिनों तक धरना दिया था।
इस दौरान झारखंड सरकार के प्रतिनिधि और एसोसिएशन के प्रतिनिधि के बीच वार्ता हुई थी, जिसमें दो माह के अंदर मांग पूरी करने का आश्वासन दिया गया था, लेकिन मांग अब तक पूरी नहीं हुई। जबकि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट और झारखंड हाई कोर्ट ने होमगार्ड के जवानों को समान कार्य का समान वेतन का लाभ देने का आदेश दिया है। रिम्स के मरीजों को जल्द मिलेगा नया रेन बसेरा। रिम्स में आने वाले मरीजों के परिजनों को रहने के लिए जल्द ही नया विश्राम गृह मिलने वाला है। रिम्स परिसर में पावर ग्रिड के सहयोग से 310 से अधिक बेड का विश्राम गृह बनाया जा रहा है। निर्माण NTPC power grid CSR fund से हो रहा है। लगभग पंचानवे फीसदी निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। शुभारंभ 14 जुलाई 2019 को हुआ था। पांच मंजिला विश्राम गृह के हर एक कमरे में छह से आठ बेड होंगे। साथ ही सामान रखने के लिए अलमीरा बनाया गया है। इसके हर फ्लोर में चार वॉशरूम होंगे। वहीं दिव्यांगों के लिए अलग वॉशरूम की व्यवस्था रहेगी। इसके अलावा ग्राउंड फ्लोर में वेटिंग एरिया, कैफेटेरिया और कैंटीन की सुविधा मरीजों के परिजनों को मिलेगी। रामगढ़ के पीबीयूएनएल रेल लाइन निर्माण साइट पर गोलीबारी, काम बंद करने की दी चेतावनी। रामगढ़ जिला अंतर्गत पतरातू थाना क्षेत्र के बिना टॉकीज के समीप दुर्गा मंडप के पीछे पतरातू विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड रेल लाइन का निर्माण कर रहे हरदेव कंस्ट्रक्शन की साइट पर अपराधियों ने गोलीबारी की। हालांकि इस गोलीबारी में कोई हताहत नहीं हुआ है। साइट पर उपस्थित कर्मियों ने बताया कि करीब आठ बाइकों पर सवार करीब चौदह नकाबपोश अपराधी साइट पर पहुंचे और काम बंद करने की बात कहते हुए साइट के कई क्षेत्रों पर गोलीबारी की। वहीं साइट पर मौजूद रेलवे के इंजीनियर को हथियार का डर दिखाकर उसके मोबाइल फोन से साइट इंचार्ज को धमकी देते हुए काम बंद करने की चेतावनी दी। वहीं साइट पर रखे जनरेटर और डीजल भरे ड्राम को भी पलट दिया। खूंटी के डोडमा के पास सड़क दुर्घटना में नाबालिग सहित दो की मौत। खूंटी तोरपा रोड में तोरपा थाना अंतर्गत डोडमा के पास सड़क दुर्घटना में दो युवकों की मौत हो गई। मृतकों में डोडमा निवासी रुपेश महतो 18 वर्षीय और शाहिद अफरीदी 16 वर्षीय शामिल हैं। शाहिद मूल रूप से बिहार के हाजीपुर निवासी हैं। जानकारी के अनुसार दोनों एक बाइक में सवार होकर अपने घर लौट रहा था। इसी क्रम में घर से कुछ दूरी पर डोडमा तेली टोली में अनिल ढाबा के समीप तोरपा की ओर से तेज रफ्तार से आ रहे अज्ञात वाहन ने उन्हें टक्कर मार दिया, जिसके बाद वाहन खूंटी की ओर फरार हो गया। दुर्घटना में दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। स्थानीय लोगों की मदद से उन्हें इलाज के लिए सदर अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने दोनों को मृत घोषित कर दिया। शहजादा अनवर ने कांग्रेस महासचिव को लिखी चिट्ठी, जिलाध्यक्षों की सूची पर पुनर्विचार की मांग। झारखंड कांग्रेस ने राज्य में जिला कांग्रेस कमेटी के जिला अध्यक्षों की नई सूची जारी कर दी है, जिसके बाद इस पर विवाद गहराता जा रहा है। इसको लेकर झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष शहजादा अनवर ने झारखंड प्रदेश प्रभारी व महासचिव को पत्र लिखा है। इसकी प्रतिलिपि पार्टी महासचिव के सी वेणुगोपाल तथा प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर को भी दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी की विचारधारा समाज के सभी वर्गों को जोड़कर चलने की रही। व्यवहारिक राजनीति के तकाजा है कि संगठन को विस्तार करने के लिए सामाजिक समीकरण का ध्यान रखा जाना जरूरी होता है। इसलिए पार्टी की व्यापक नीति और भविष्य की चुनौतियों को देखते हुए जिला अध्यक्षों की प्रकाशित सूची पर पुनर्विचार किया जाए।
गीता को मिला आश्वासन। हजारीबाग की गीता महतो ने राज्यपाल रमेश बैस से राजभवन में भेंट कर अपनी नाबालिग बेटी के अपहरण के बारे में बताया। राज्यपाल रमेश बैस से मंगलवार को बड़कागांव हजारीबाग की गीता महतो ने राजभवन में भेंट की तथा अपनी पंद्रह वर्षीय नाबालिग बेटी के किडनैपिंग की ओर ध्यान उत्कृष्ट कराया। राज्यपाल से उक्त अवसर पर गीता महतो ने कहा कि उनकी पंद्रह वर्षीय पुत्री का गाँव के ही मुखिया एवं उनके बेटे द्वारा अपहरण किया गया था तथा अभी भी उनके कब्जे में हैं। राज्यपाल ने उनकी बातों को सुनने के उपरांत इस संदर्भ में आवश्यक कार्रवाई हेतु आश्वस्त किया। इस अवसर पर गीता महतो के पति लालदेव महतो भी मौजूद थे। महिला और पुरुष हॉकी झारखंड टीम का विशेष प्रशिक्षण शिविर 10 से 50 खिलाड़ियों का चयन। हॉकी झारखंड के उपाध्यक्ष मनोज कोनबेगी ने बताया कि Khelo India youth game under 18 राष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता के लिए महिला और पुरुष हॉकी झारखंड टीम का विशेष प्रशिक्षण शिविर 10 दिसंबर से रांची में लगेगा। उन्होंने बताया है कि 20 से 30 दिसंबर तक भुवनेश्वर में हॉकी इंडिया की ओर से आयोजित qualify Khelo India youth game under 18 होना है। इसके लिए ही प्रशिक्षण शिविर 10 दिसंबर से रांची में आयोजित की गई है। इस प्रशिक्षण शिविर में उनतीस नवंबर को रांची में हॉकी झारखंड की ओर से आयोजित ट्रायल से महिला वर्ग के 25 खिलाड़ी और पुरुष वर्ग के 25 खिलाड़ी चयनित किए गए। छापेमारी के दौरान बड़ी मात्रा में विस्फोटक बरामद, पुलिस जांच में जुटी। बड़ी खबर दुमका से, जहां शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र के मैगजीन भवन से जिला टास्क फोर्स टीम ने भारी मात्रा में विस्फोटक जब्त किया है। मैगजीन में कुल 25 पीस बूस्टर स्टार जेल, 36 पेटी स्टार ब्रांड एक्सप्लोसिव मिला है। बताया जा रहा है कि विस्फोटक शिकारीपाड़ा प्रखंड क्षेत्र के हरिपुर मौजा स्थित मैगजीन पर छापेमारी के दौरान बरामद किया गया है। छापेमारी अभियान में जिला खनन पदाधिकारी कृष्ण कुमार किस्कू, एसडीपीओ नूर मुस्तफा अंसारी और थाना प्रभारी संजय सुमन के साथ बड़ी संख्या में पुलिस बल मौजूद थे। आदिवासियों के अहित व दमन करने वाले अफसरों पर कार्रवाई करे सीएम बाबूलाल। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि पुलिस अधिकारी मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा और मंत्री आलमगीर आलम को 24 घंटे में क्लीन चिट दे देते हैं, लेकिन आदिवासियों के अहित व दमन करने वाले पुलिस पदाधिकारियों पर सालों साल कार्रवाई नहीं होती। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मुख्यमंत्री ऐसे चिन्हित अफसरों पर कार्रवाई करे। जिस राज्य में हजारों केस डीएसपी के सुपरविजन की प्रतीक्षा में थानों में महीनों सालों से पड़े हों, वहां साहिबगंज में एक डीएसपी प्रमोद मिश्रा हेमंत सोरेन के प्रतिनिधि साहिबगंज के सुपर मुख्यमंत्री पंकज मिश्रा को केस से बचाने के लिए 24 घंटे के भीतर सुपरविजन कर लेता है। जहां की न्यायपालिका इतनी सजग और स्वतंत्र हो, ये सब कैसे हो सकता है? कैसे कोई पुलिस अधिकारी अपनी वर्दी की मर्यादा को ताक पर रखकर न्यायिक व्यवस्था से खिलवाड़ कर सकता है?
उर्फ भगत के रूप में की गई है। तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।